नमस्कार दोस्तों, मैं आप सभी का चिर परिचित दोस्त उपस्थित हूँ आप सभी की सेवा में एक बेहद ही महत्वपूर्ण जानकारी को लेकर के। जी हाँ, प्यार के रिश्तों में दरार पड़ने की पांच असली वजहों के बारे में आइए आज हम सभी जानते हैं। कोई भी रिश्ता विश्वास की बुनियाद पर बनता है। रिश्तों के बीच जिस दिन से विश्वास में कमी आना शुरू होता है, उसी दिन से उस रिलेशनशिप की उल्टी गिनती शुरू हो जाती है। अक्सर ऐसा देखा गया है कि असफल रिश्तों में ज़्यादातर ऐसे होते हैं जिनमें पुरुष पार्टनर ने अपनी महिला पार्टनर को धोखा दिया होता है। अब ऐसे में यह सवाल उठना लाजमी है कि आखिर पुरुष अपनी महिला मित्र को धोखा देते क्यों हैं। आइए जानते हैं इसी से रिलेटेड कुछ एक वजहों के बारे में। इमोशनल डिससेटिस्फैक्शन। जी हाँ, महिला और पुरुषों के बीच इमोशनल डिससेटिस्फैक्शन यानी कि भावनात्मक असंतोष की वजह से अलगाव की ज़रूरत पड़ती है। पुरुष भी काफ़ी भावुक होते हैं, ऐसे में उन्हें जब अपने पार्टनर से अपेक्षात्मक सहयोग नहीं मिलता है तब वह उनसे कटना शुरू कर देते हैं। दूसरी वजह है तालमेल की कमी। रिश्तों में रहते ज़्यादा दिन गुजर जाएं तो दोनों में तालमेल की कमी हो जाती है। ऐसे में पुरुष नए रिश्तों के प्रति आकर्षित होने लगते हैं, जो कि उस रिश्ते के ख़त्म होने की एक मुख्य वजह बनती है। कई बार पुरुषों को अपनी महिला मित्र को धोखा देने के लिए प्रेरित करता है। ऐसे में पुरुषों को लगता है कि वह पुरुष हैं और अपनी मर्जी के हिसाब से जो चाहें वो कर सकते हैं। ऐसे में उनके कई महिलाओं के साथ संपर्क बनते हैं। इन सब के बावजूद वे अपनी महिला मित्र से यही अपेक्षा करते हैं कि वह केवल उन्हीं के प्रति लॉयल रहें, यानी कि ईमानदार रहें, और एक तरफ से चाहने की वजह से उनको आगे चल के परेशानी का सामना करना पड़ता है, जिसका निदान यह होता है कि रिश्ते टूटने लगते हैं। इसके अलावा कुछ नया करने की कोशिश। पुरुष हर दिन कुछ नया करने की कोशिश में रहते हैं और बहुत जल्द ही अपने रोजाना की ज़िंदगी से बोर हो जाते हैं। रिश्तों के मामले में भी उनकी ऐसी ही आदत बरकरार रहती है। इस वजह से भी वे अपने महिला मित्र को धोखा दे सकते हैं। इसके अलावा अंडरस्टैंडिंग एक बड़ी समस्या है। कभी-कभी पुरुष अपनी महिला मित्र की आदतों के साथ तालमेल नहीं बिठा पाते। ऐसे में वो दूसरी महिला के साथ अपनी बातें साझा करने लगते हैं। बाद में जब यह रिश्ता गहरा हो जाता है तब वह अपनी पहले की महिला मित्र का साथ छोड़ देते हैं। किसी एक से संपर्क बढ़ेगा तो एक तरफ आपका टाइम घटेगा और ये एक मुख्य वजह बनती है, क्योंकि सामने वाले को पता चलता है कि आप पहले कितनी वैल्यू देते थे, अब कितना दे रहे हैं, पहले कितना वक्त देते थे, अब कितना वक्त दे रहे हैं। इस वजह से भी रिश्ते कमज़ोर पड़ने लग जाते हैं। इसीलिए इन सारी चीज़ों से, इन गलतियों से बचना चाहिए, तभी आप अपने रिश्तों को सही सलामत रख पाएंगे। ये वीडियो बनाने का हमारा उद्देश्य यही है कि जैसे आप अपने स्वास्थ्य को सही रखते हैं, वैसे ही अपने रिश्तों की समझ भी होनी चाहिए और रिश्तों को सुदृढ़ रखना चाहिए, मजबूत बनाए रखना चाहिए, ताकि असल जो हमारा जीवन का धन है वो स्वास्थ्य है। इसके बाद हमारे रिश्ते हैं। हमारे आसपास अगर खुशनुमा माहौल रहता है और वो रिश्ते अगर हमारे सही हैं, संबंध सही बने हैं तो ही रह सकते हैं। और अगर आपके पास ये है तो आपसे बड़ा कोई सुखी नहीं है इस संसार में। तो दोस्तों, ये थी आज की हमारी जानकारी आप सभी के लिए। अगले एपिसोड में हम आप सभी के साथ जुड़ेंगे एक और बेहद ही महत्वपूर्ण जानकारी को लेकर के। तब तक के लिए धन्यवाद। नमस्कार दोस्तों।